आप सब का मेरे व्लॉग में बहुत स्वागत है आप सब स्वस्त होंगे तंदरुस्त होंगे हस्पुस्ट होंगे मेरी तरह जो कि हम नहीं है चलिए कोई नहीं आज हमने व्लॉग चालू किया है वन ट्व्टिफाइव पिम को क्योंकि साफ सफाई में लग गय थे तो दिमाग से उतर गया सिप़ी हो गया वह र्याद आया था फिर हम पहले पना एक काम निप्टा लें भी मुष्ट्ली सबीत हग गया है, बस मंदीर के रूम का बाकि. मंदीर के रूम का बाकि है, अब हम ज़ाडू कर रहे थे जो बच् humming को मिषचा है, ज़तीता, सफाई में निकला है, वो ज़ाडू करके निकाल रहे थे, देखिए इतना असा कचड़ा मेरा निकला है तो जाड़ू करके एकसाइट कर दिये हैं दरवाजी के पास अब बड़े से प्लास्टिक में भरके बाहर कचड़े में फैक देंगे अलमुस्ट सब हो गए इसका मैट भी धोने में सुख गया है यह तक्या कवर मतलब यह कुशन कवर तो सब्सक्राइबु कर दिया है कि अबैटा ने किकिचिन का बनानी का पांच कित थौर है था को सब मेंक इसे सल्फ की कॉली एक उतल घ्स में एक वहांथ रीकना वह सब्सक्राइब нормी दोन्त तडंच किसी कर दियक कंशाच पूर जो ने सबस्टाइब दोन अदियम सेठ कर दिया है सब मृत ग dolphins कसी अरव då जूमर तोरन बोलते न वो सब अभी कल दोईंगे इसको थोड़ा सा लिक्विट में डोब देंगे इसके बाद दोदेंगे अलमोर्ट सब कंप्लीट है और फ्रीच का कबर दोने में डाल दिया यह जो है ना मेरे फेकने वाले नहीं है समान सब को बस फेला के रखे इसका कबर दोने में डाल दिया है यह हो जाएगा तो फिर इसको हम बिचा के इसका क्लीन कर देंगे नीटन क्लीन लगभक सब होई गया है बस यह मंदिर में बोला था ना मंदिर कभी कांच मेरा बेटा कर दिया है पंखा कर दिया है बस यह अलमारी हमको बाहर से और अंदर से सजाना ह संडे को कपड़ उपड़ा चेंज कर देंगे यह मंदिर साफ कर देंगे मेरे हजमन सारा फोटो पोज देंगे यह कंपलीट हो जाएगा और यह रूम तो होगे था कंपलीट यहां का भी बेटा कर दिया था कांच ये मेरे फोल्ड़ का क्या नम है प्रेस के कपड़े यहां रखे हुएं दो दिन से आज तो हम कंपलीटी कर देंगparty इसको अपनी अपनी जगा रखी देंगे यहां कल के कपड़े थोड़े से फोल्ड़ कर दिये थे थोड़े से और कल रात को कल तीन बार तो यह सब प्लांट्स में जब मनी प्लांट्स को बराबर तरीके से यह करना है क्योंकि मनी प्लांट सब जूल जूल जा रहा है तो यह सब में इसको क्योर करके बराबर बांधना है क्योंकि एक कैसे उल्जा दिया मेरे हस्बन ने सब इधर का उधर इधर का उधर का उधर को अब इसको थोड़ी देर पकाएंगे, इसारा आइटम इसमे डाल देंगे, टमाटर का थोड़ा कच्छा पन निकल जाएगा, थोड़ा सा पानी गाल देगे, जो टमाटर लगा हुआ था, इसी दुरहां जो ये कसूरी मेथी है, ये कड़क हो गया है, हम आज के पास रखेंग अब ये कशूरी मेथी डालने से और अच्छा सुगंद और अच्छा फ्लेवर आता है, चलिए अब ये तेल छोड़ दिया है, अब ये पनीर और प्यास डाल देते हैं, और तुरत इसी तरफ हम पनीर का बारिक बारिक टुकड़क करके, बारिक बारिक नहीं, थोड़ा एक इंच इतना काटके, जब तक ये अच्छा सौते हो रहा है, पनीर की टुकड़े टुकड़े, टुकड़े कर दूँ पनीर के और उसमें डालें, फिर धन्य पत्ति डालक कि खुला देंगे, थोड़ा से पनीर काटते हैं, थोड़ा इसमें हम पनीर स्थायर के खुला देते हैं, और इसको अच्छे से, चला लेंगे, लूग मेरा को तो, बस हलका सा पानी डाल के थोड़ा खत खताएंगे एक उबाल जिसा आजाएगा उसके बाद ये खाने को रेडी है ज्यादा पानी डालेंगे बस इतना ही थोड़ा लटपटा चाहिए चावल होता है तो थोड़ा ग्रेवी थोड़ा और करते बड़ रोटी के साथ खाना तो इतना काफी है खुश्बू बहुत अच्छा रहा है चली भी इसको ठाक के थोड़ा खदकनी देते हैं और धनिया प चलिए मिलते हैं जब बन जाएगा सब तब वाव देखे मेरा पनीर दो प्याजा रेड़ी तो इट और इधर हम रोटी भी बना रहे हैं अब गैस बन और धनिया पक्ति प्रिंकल करके मिला देंगे और हम दुनों मा बेटा अब खाएंगे चलिए मिलते हैं खाने के बाद हालो गुड इवनिंग फ्रेंड्स वेलकम बैक शाम के आड़ बज रहे हैं और हम अपने लिए उप्मा बनाने जा रहे हैं सिम्पल और टेस्ट उप्मा जैसे मेरी मम्मी बनाती थी हमको थोड़ा थोड़ा दवेस वेसम बना रहे हैं देखिए हम क्या क्या भी डाल रहे हैं सिम्पल वे में उप्मा देखिए बताते हैं इसमें अभी चनादाल डालके प्राई डाल दिये हैं अब यह ओनियान मिर्ची करी पत्ता डालके इसको लोग आच में सेलो प्राई करेंगे अहां अहां कितना अच्छा कुछ वो आ रहा है करी पत्ता और राई का अब इसको शैलो फ्राई कर रहे हैं मेरी ममी दो तर्यां से बनाती थी एक तो शायद आप लोग भी वैसे बनाते होंगे एक तो सूजी को पहले फ्राई कर लेते हैं फिर बाद में यह सब फ्राई करके इसको पानी डालके इसको खौलाते फिर सूजी डालते हैं और एक ममी और यह और कम फ्राइक बने और नमक और पानी बनेने चुर बर्टे क्या है अब फिलाल इसको ख़्राइक करसे बहुता है यह थोड़ा सा प्याज हल्का सा कलर चेंज कर लेगा तब ही हम इसमें सूजी डाल देंगे सिंपल वे में अगर आप चाहें तो गाजर मतर बहुत लोग टामाटर भी डालते हैं साउथ हिंडियन लोग तैसी बनाते हैं साउथ में तो टमाटर माटर सब पड़ता है जो वेजिटेबल रहगज सीजन का उसे साब से टाल देते हैं हमने देखा है खाया है मेरे चनादाल थोड़ा जादा ही लाल हो गया है वही बात निक मेरे को तो अच्छा लगता है देखिए हरी मिर्ष हम थोड़ा ज्यादा लियें कि मैं को चट्पटा खाने कमन कर रहा है थो थोड़ा तेज ले लिया तीन के जगा चार ले लिया अभी देखिए मेरा लाल भी हो गया है अभी हम इसी स्टेज में यह एक कटोरी सूजी डाल के प्राइब करें थोड़ा ल तो नहीं तो नहीं थोड़ा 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 थोड मतला खुश्बू आने लगा मने बुन गया है अब हम इसमें नमक डाल देंगे अंदाज से नमक डाल देंगे बुन गया काफी देख से बुन रहते हैं अब यहाँ पे पानी डाल के अंदाजिश इसको तुरद आसे से हिलाते रहेंगे जिससे की इगारा हो जाए देखिए मेरा उप मारेडी देखिए कितना खिला खिलाया है यह थोड़ा मोटा दाना वाला है सूजी एक महीं दाना वाला आता है और एक की मोटा दाना वाला है और जादा तर इसी का हलुआ हो चाए उपमा हो टेस्टी बनता है चलि मेरा यह रड़ी अब यह खान यह को तैयार तो ठंडा हो जाए फिरम खाएंगे झाला है